संगत करणी संत की क्या नुगरा से का नुगरा ले जावे नरक मैं संत मिला वेरा संगत करणी मिर मल संत री महारी है लिए संगत करणी मिर मल संत री महारी है लिए आवा गमन मिट जाय रे जनम मरण छुट जा अग मैं मारी है लिए चंदन उग्यों हरी बाग मैं मारी है लिए खुशी भाई बन राय रे आप सुगंद ओराने करे मारी है लिए रही रे सुगंदी छाबरे रही रे सुगंदी छाब बासु उग्यों रे डर रे टूंदी छाब उग्रे मारी है लिए थरक रही वन राय रे थरक रही वन राय आप बड़े ओरोंने बाल सीम रिहे ली कपट गाठ घट मारे कपट गाठ घट मारे चंदन उग्यों हरिये बाग में खुशी भई बन राय और बास उग्यों डर डूंग रे थरक रही वन राय जहां एक तरप चंदन के उग्यों से वन में चारों और खुशी और आरंद का महोल हो गया कि अपनी सीतल चाया के साथ साथ दिव्विश उगंद से पूरे वन को महकाएगा वही दूसरी और बास के उग्यों से वन में चारों और उदासी चागई कि एक दिन ये नुग्रा बास खुद जलेगा और पूरे वन को जला देगा और धीरे धीरे समय आगे बड़ा जिसका डर था वही हुआ उसी बास के कारण जेंगल में आग लग गए लोलागी डावा डूंग रैमारी हेली मिल गई जाडो जाल रे मिल गई जाडो जाल और तो पंखेरू सब उड़े गया मरी हेली हंसलो बैठो डाल रे हंसलो बैठो डाल जन्दन हंस सुमक वोख को जाड़े दूग जाड़े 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 अलियो मारी हैली चंदन हंस सूबो अलियो मारी हैली थे क्यूं जड़ो हंस राजरे थे क्यूं जड़ो हंस राज में तो जड़ा बिन पांखिया मारी हैली में तो जड़ा बिन पांखिया मारा हंसा जड़ा है पताला रे मायरे जड़ा है पताला रे मायरे लो लागी डावे डूंगरे मिल गई जालो जाल और तो पंखेरू सब उड़ गया और हंसलो बैठो डाल जंगल में चारो तरफ आग बड़ी भयंकर फैल गई सारे जीव जन्तू पसू पक्सी अपनी अपनी चान बचा कर भाग गए पर एक हंस आग की लप्टों को चीरता हुआ चंदन की डाली पर बैढ़ गया मृत्यू से बिना डरे भाव के साथ अपनी डाली से लिपता हुआ देख चंदन हंस से बोल बड़ा कहा हे हंस राज मेरी तो जड़े बड़ी पतालों में गहरी हैं इसलिए इस आग में जलने को विवश हूँ पर तुम्हें तो भगवान ने पंक दिये हैं अपनी इन पंकों का इस्तमाल कर और इस जंगल और आग को छोड़ कर अपनी जान बचा कर चला जा पर हंस आखों में आशू लेकर बोला हे चंदन तेरे फूल खाए तेरे पत्ते खाए तेरी डाली डाली खेले तेरी चाया में अपना जीवन विदाया और आज इन आग की लप्टों को देख कर आज इस मृत्यू के भय से अगर मैं तुम्हे छोड़ कर चला जाओं तो मेरा प्रीम कैसे चंदन हंस सु मुख बॉलियो मारी हैली थे क्यों जड़ो हंस राजरे थे क्यों जड़ो हंस राज में तो जड़ा बिन पाँ आखिया मारा हंसा में तो जड़ा बिन पाँ आखिया मारा हंसा जड़ा है पताला रे मा यरे जड़ा है पताला रे मा फल खाया पानपिरो अलिया मारी हेली फल खाया पानपिरो अलिया मारे चंदन रम्या डालो डाल रे खेलिया डालो डाल ये थे तो जड़ो में क्यूं उबरा महरे चंदन जीवनों है कितरा सालरे जीनों है कितरा सा फल खाया पान पिरोलिया और रम्या डालो डा थे तो जड़ो और महें क्यूं उबरा जीनों है कितरा साल हंस रोता हुआ चंदन से बोला है चंदन मेरे जीवन पर तेरे बड़े उकार है और आज इस आग की लपटा और इस संकट की घड़ी को देख कर मैं अगर तुझे छोड़ के चला जाओं तो मेरी मित्रता कैसी और मेरा प्रेम कैसा एक तरफ हंस और चंदन का टूट प्रेम देख कर भगवान की आखों में आशु टपक पड़े और इस प्रेम के लिए भगवान ने उस चंगल में तनी भयंकर बारिस कर दी कि चारों तरफ खुशी का बाहूल हो गया और आग की लप्टे पी बुजी गई साहिब कभीरदाश जी ने कहा चंदन हंसरों प्रेम देखने मारी हैली दूधा पर शो में वरे कहे कभीर सा धर्मी दास ने मारी हैली कहे कभीर सा धर्मी दास ने मारी हैली नित नित नव लावे श्रे नित नित नव लावे संगत करोनी निर्मल संत्री मारी हैली आवा गमन मिट जायरे जनम मरण छुट जा हा भॉबसर फास भॉबसर फिर्मन मॉदध दित ना दो वहिसँ जबसा नहीं को एल्ला है भॉबसर करो ऊसित पर दोर मारी है